हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के रसायन विज्ञान अभ्यास 10 में आज हम लोग पढ़ेंगे क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि। तो पिछले भाग में हम लोग क्या क्या पढ़े थे, हेलो एरिन क्या होते हैं और हेलो एरिन के कितने प्रकार होते हैं, यह सब बताया गया था। तो आप सभी विद्यार्थी यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के उस भाग का वीडियो जरूर देख लीजिए। तो क्लोरोबेंजीन बनाने की विधि जो है बताया जा चुका है, वो भी प्लेलिस्ट में वीडियो है। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, क्लोरोबेंजीन का जो है रासायनिक गुण क्या होते हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो एक एक रिएक्शन को आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझिएगा। तो अब यहाँ हेडिंग को नोट कर लीजिएगा, रासायनिक गुण। अब हाइड्रॉक्सिल समूह, हाइड्रॉक्सिल समूह को क्या कहते हैं, OH कहा जाता है। OH द्वारा विस्थापन। अब यहाँ पर हाइड्रॉक्सी समूह का विस्थापन कैसे किया जाएगा, तो लिखेंगे क्लोरोबेंजीन को, किसको, क्लोरोबेंजीन को कास्टिक सोडा के जलीय विलयन के साथ, मतलब क्लोरोबेंजीन को लेना है और किसके साथ लेना है, कास्टिक सोडा के जलीय विलयन के साथ। उच्च दाब, उच्च दाब क्या होनी चाहिए, 200 वायुमंडल से, क्या लिखेंगे, 200 वायुमंडल से, और क्या है, ताप कितना होना चाहिए, 300 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तो 200 वायुमंडल और, और क्या लिखेंगे, 300 डिग्री सेल्सियस, क्या लिखेंगे, 300 डिग्री सेल्सियस पर क्या करेंगे, यहाँ पर 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर क्या करेंगे, गर्म करेंगे। 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करके क्या करेंगे, गर्म करके, ग-, गर्म करने पर, गर्म करने पर, गर्म करने पर क्लोरीन परमाणु, क्लोरीन परमाणु, क्लोरीन परमाणु OH समूह द्वारा, OH समूह द्वारा, द्वारा क्या हो जाए, विस्थापित हो जाते हैं, विस्थापित हो जाता है, विस्थापित हो जाता है और फिनोल बनता है। और क्या बनता है, और फिनोल, फिनोल बनता है।
तो एक बार और समझते हैं। जब क्लोरोबेंजीन कास्टिक सोडा के जलीय विलयन के साथ उच्च दाब 200 वायुमंडलीय और 300 डिग्री सेल्सियस ताप पर क्या करेंगे, गर्म करने पर क्लोरीन परमाणु OH समूह द्वारा क्या हो जाएगा, विस्थापित हो जाता है और क्या बनता है, फिनोल बनता है। अब यहाँ रिएक्शन को समझ लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे सी सिक्स एच जो है फाइव सी एल, इसका नाम है क्लोरोबेंजीन और इसका नाम है कास्टिक सोडा का नाम है एन ए ओ एच, इसका नाम है कास्टिक सोडा है। अब इसको गर्म करेंगे तो कितने डिग्री पर, तो 300 डिग्री सेल्सियस पे गर्म करेंगे और 200 क्या रहेगा, 200 वायुमंडल रहेगा, 200 वायुमंडल और 300 क्या रहेगा, डिग्री सेल्सियस रहेगा। जब यहाँ गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, सी सिक्स बनेगा, एच फाइव ओ एच बनेगा, फिनोल इसको बोलते हैं, और यहाँ बनेगा एन ए सी एल बनेगा। तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ यह जो है इसका किसका सूत्र है, तो यह क्लोरोबेंजीन है और एन ए ओ एच का नाम क्या है, यह कास्टिक सोडा है। इसको 300 से लेकर 300 डिग्री सेल्सियस और 200 वायुमंडलीय पे क्या करेंगे, गर्म करते हैं तो ये क्या बनता है, फिनोल बनता है और एन ए सी एल प्राप्त होता है। तो आप सभी विद्यार्थी इस रिएक्शन को अपनी कॉपी में क्या कीजिए, नोट जरूर कर लीजिए। अब इसका दूसरा जो है रासायनिक गुण पढ़ेंगे। अब हम लोग पढ़ेंगे इसका दूसरा जो है भौतिक गुण क्या है, रासायनिक गुण क्या है। तो यहाँ लिख लेंगे दूसरा, ये दूसरा लिख लीजिएगा। और यहाँ पे क्या होगा, एमो एमिनो समूह का क्या कहेंगे, एमिनो, एमिनो समूह, और एमिनो समूह को क्या कहते हैं, माइनस एन एच टू बोला जाता है। एन एच टू द्वारा जो है क्या किया जाएगा, विस्थापन किया जाएगा। इसके पहले हाइड्रोक्सी था और यह क्या है आपका एमिनो समूह जो है एन एच टू द्वारा क्या है, विस्थापन है। अब यहाँ पर जो है एन एच टू द्वारा विस्थापन कैसे किया जाएगा, तो अब आगे लिखेंगे क्लोरोबेंजीन जो है, क्या लिखेंगे, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन को cuprous oxide, cuprous oxide, cuprous oxide की उपस्थिति में, क्यूप्रस ऑक्साइड की उपस्थिति में, उपस्थिति में जलीय विलयन, उपस्थिति में जलीय, जलीय विलयन जलीय विलयन अमोनिया के साथ, अमोनिया के साथ साथ उच्च दाब पर, उच्च दाब और उच्च दाब और 200 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने पर पर गर्म करने पर करने पर एनिलीन बनता है, एनिलीन बनता है। थोड़ा समझ लेंगे। जब क्लोरोबेंजीन को क्यूप्रस ऑक्साइड के उपस्थित में जो है जलीय विलयन अमोनिया से क्या किया जाएगा, अमोनिया के साथ उच्च दाब और 200 जो है 200 डिग्री सेल्सियस पे जब गर्म करने पर क्या बनता है, एनिलीन बनता है। अब एनिलीन का सूत्र क्या होता है अभी आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो पहले जो है क्लोरोबेंजीन लिखेंगे। क्लोरोबेंजीन का सूत्र क्या होता है, C six H five C L होता है। और अमोनिया का सूत्र क्या होता है, एन एच थ्री होता है। और क्यूप्रस ऑक्साइड का क्या होता है, सी you to O होता है। क्यूप्रस ऑक्साइड इसको गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, सी सिक्स बन जाएगा, एफ फाइव बन जाएगा और यह क्या है, एन एच टू। अब एन एच टू का देखिए क्या आ गया, एन एच टू हमको पढ़ना था एमिनो समूह, तो एन एच टू यहाँ पे देखिए आ गया। इसी को क्या कहा जाता है, एनिलीन कहा जाता है। प्लस दो सी you C L कहेंगे, प्लस जो है एच टू ओ बने। तो अब यहाँ पे संतुलित करने के लिए यहाँ पे दो लगा लेंगे और यहाँ पर भी संतुलित करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर भी दो लगा लेंगे और यहाँ पर भी दो लगा लेंगे। तो दो छके बारह यहाँ पर जो है क्या है, कार्बन है, तो दो छके बारह हो गया। और यहाँ पर पाँच दूनी क्या है, दस, तीन तेरह, तो पाँच दो सात, सात दो नौ, पाँच पाँच दूनी क्या होगा दस, दस दो बारह, बारह हो गया, बारह बारह तेरह चौदह, हाइड्रोजन कितना है चौदह। तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या है, यहाँ पर दो पच्चे दस और दो दूनी चार, तो ये चौदह हाइड्रोजन इसमें है और चौदह दो क्या है सोलह। यहाँ क्या है पाँच दूनी दस और दो तिहाई छः, तो सोलह इधर और सोलह इधर है। तो ये दोनों समीकरण क्या हो गया, दोनों पक्ष समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। तो इसको संतुलित भी करना है, तो संतुलित करते भी चलिएगा साथ में।
अब अगला जो क्रिया होगा साइनाइड समूह का द्वारा, किसके द्वारा? साइनाइड समूह द्वारा। लिखेंगे यहाँ पर साइनाइड, साइनाइड, साइनाइड समूह, साइनाइड समूह minus C N, minus C N द्वारा क्या है? विस्थापन, विस्थापन। अब साइनाइड समूह सी एन द्वारा विस्थापन क्या है, अब इनके बारे में भी समझ लेते हैं। बहुत आसान है, आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में जब लिखते चलेंगे ना तो आपको एक नोट्स भी क्या होगा, बनता रहेगा। तो अब यहाँ लिखेंगे क्लोरोबेंजीन, क्लोरो बेंजीन, क्लोरोबेंजीन को पीरिडीन, क्या है, पीरिडीन की उपस्थिति में, पीरिडीन की उपस्थिति में, उपस्थिति में cuprous oxide, cuprous oxide, cuprous oxide नहीं साइनाइड, ध्यान दीजिएगा क्यूप्रस जो है ऑक्साइड नहीं लेंगे, साइनाइड, क्यूप्रस क्योंकि साइनाइड है तो साइनाइड लेंगे, क्यूप्रस साइनाइड, क्यूप्रस साइनाइड और, और पोटेशियम, और potassium cyanide, cyanide, potassium cyanide के साथ, के साथ 200 डिग्री सेल्सियस, 200 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करके, गर्म करने पर, गर्म करने पर, करने पर फेनिल साइनाइड बनता है। क्या बनता है? फेनिल साइनाइड बनता है, साइनाइड बनता है। तो समझ लेंगे एक बार और। तो क्लोरोबेंजीन को पिरिडीन के उपस्थिति में जो है क्यूप्रस जो है साइनाइड और पोटेशियम साइनाइड को 200 डिग्री सेल्सियस ताप पे क्या करना है, गर्म करने पर फेनिल साइनाइड बनता है। अब यहाँ पर जो है C six H five C N, ये किसका सूत्र है? तो यह क्लोरोबेंजीन का जो है सूत्र है। और यहाँ पे जो है किससे क्रिया करेगा? पोटेशियम जो है क्या है, पोटेशियम साइनाइड, या पोटेशियम साइनाइड लीजिए या क्या है, क्यूप्रस साइनाइड है। तो क्यूप्रस साइनाइड का सूत्र क्या होता है, सी यू, सी यू और क्या होगा, सी एन। और इसको गर्म करेंगे कितने पे, दो सौ वा-, दो सौ डिग्री सेल्सियस पे गर्म करेंगे। किसके उपस्थिति में, पिरिडीन की उपस्थिति में, पिरिडीन की उपस्थिति में इसको क्या करेंगे, गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, फेनिल साइनाइड, मतलब C six H five C N, इसका नाम है फेनिल साइनाइड। और उसके साथ क्या बनेगा, सी यू सी एल बनेगा। तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर किसको किसको लेकर के गर्म किया गया, क्लोरोबेंजीन को पिरिडीन के उपस्थित में 200 डिग्री सेल्सियस पे जब इसको गर्म किया गया है और किसके, क्यूप्रस साइनाइड के साथ जो है गर्म किया गया। तो यहाँ पर देखिए क्यूप्रस साइनाइड और पोटेशियम साइनाइड के साथ जो है कितना पर 200 डिग्री सेल्सियस ताप पे क्या किया गया है, गर्म करने पर जो है फेनिल साइनाइड प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जो है तीन जो है आज इसके जो है रासायनिक गुण को बताया गया। अब यह तीन से जो है आगे के जो है रासायनिक गुण को जो है कल की वीडियो में बताया जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।